सार अब हम जिस विशे का अधिन करेंगे वह भी सांकिकी का आपका महारत पूरे बिंदू है और सेंटर टेंडर्सी में अर्थाथ केंदी प्रवत्य में हमने मध्यमान और आपकी जो माधिका इसका अधिन कर लिया था कि इसको कैसे निकालना है अब हम जिस कूश्शिन को सौल करेंगे वह है इस स्चांभ बहु नक से अब बहु लांक से समझने जो आपका प्रश्न है उसको हम सौट ठने के लिए हम जो हम सौल प्रियास करेंगे उसके लिए हम चाना परेगा कि यह है क्या तुसको इंग्लिश में कहते हैं मोड और इसको डिनोड करते हैं मोसी तेक आप देखिए यह जो मोड होता है इसको मतलब कैसे अइडेटिफाइ करें कि किसी का मोड कैसा तो दो प्रकार के आंकडे होते हैं एक वर अब इध्यास देखिएगा अपने जान लिया कि जो जादा बार आएगा वहीं क्या होगा आपका मोड होगा यहां देखिए जो हम आंकडे जितने प्रभागों में बाटते हैं उसके अनुसार कैसे निकालें जैसे अब वर्गी क्रित में दो चार पांच दो आठ पांच न अगर ऐसे डात डिया हुआ है जिसको वर्ग में नहीं रखा तो इसमें जो सबसे जादा बार आए जैसे पांच एक बार आ पांच एक बार तो इसका मोड क्या होगा वाट तैकि यह अपना इनिटिफाइ कर लें बहुत इनजी है इसका मोड कैसे निकालेंगे तो इसका और F देगा, दो टम आपके question में दिया होगा, अब जिसे हमने माना कि 30 से 39, 40 से 49, 50 से 59, 60 से 69, 70 से 79, यह आपका अकर, अब मालीजी है आवित्य दिया है, 8, 10, 15, 4, 10, अब आप, अब यहाँ देखेगा, अगर आप इसको देखके कहें, कि आपका यह भाउलांके तो ऐसा हो ही नहीं सकता, 10, 10 दो बार आगे, यह तो आपकी frequency कोई बार यह वाले इंटर्वल में 10 बार आ और यह वाले इंटर्वल में, इसलिए मैंने ऐसा आपको option दिया, कि यह व अब सूत्र कैसे बताएंगे, कि इसका सूत्र क्या होता है, अब ध्यान से देखेगा, जब वर्गी कृत आंकडे को सौव करते हैं, तो जो हम सूत्र लगाते हैं, वो कुछ इस प्रितार से होता है, कैसे, ख्यान दीजेगा, MO is equal to, अब याद करिए, L, M के परले क्या, L, L होगा, L प्रेस, M, फिर यहाँ पर जो फॉर्मुला होता है, ऐसे एक ब्रैकेट रहेगा, और C आई रहेगा, जैसे पिछले में मैंने बताता है, इतना तो आपको अपको अप्रिता है, लेकिन यहाँ जो फॉर्मुला होगा, आप ध्यान से देखे, F of M minus F of B, अपान F of M minus F of A plus F of BM minus F of B, यह आपको सुर्मुला है, इसको और एक तरह से लिसे, is equal to L plus F of A upon F of A plus F of B into C, जल्दी में, जितनी बार जिस दोनों सुत्रों से जो आपको बहलांक हैगे, वो दोनों अलग-अलग हैगे, तो ज्यादा आपका रिलाइबल यह होता है, और उसे जल्दी में निकालने तो आप यह भी से निकाल सकते हैं, तो जब हमें, मालीजी इस इस फॉर्मॉले से निकालना है कि कैसे हम भॉलांक निकालेंगे, तब देखे, पहले तो हमें, अब देखे, किसी की इंटर्वल का यह होगा, मतलब लूवर आपकी जो लिमिट होगी, C आई आई आपको पता है, क्लास इंटर्वल है, ठीक है, आप देखे, यहाँ पर F M, F अब F है, तो मतलब किसी बारम बारम से लेना, तो F M मतलब M से आपने समझे, B समझ रहा है, पिछले में बिधा, बिलो, A क्या है, अपर, F of A क्या है आपका, यह, F of B यह, F of M क्या होता है, मिट का, F of M, आप देखे, आपको यही देखे, अब यहाँ के लूवर लिमिट क्य होगी, आपका L is equal to, यह 50 है, तो 50, आपको बताया था, minus 0.5, जब लोवर लिकालेंगे, तो minus 0.5 करेंगे, आप लिकालेंगे, तो plus 0.5 करेंगे, तो यह हमारा आ गया, 49.5, तो यह आपका लोवर लिमिट निकल गया, ठीक है, आप बस, class interval देखेंगे, तो इन दोनों का difference कित 0.5, plus F of M, means 15 minus F of B, 4, upon 15 minus 10, plus 15 minus 4, क्योंकि यहाप पर देखेंगे, आप दिया हो, अब आप कहेंगे, कि F of A, तो अपर यह तो जादा क्यों यह, अरे भाहिया, सबसे जादा तो आपका F, mean, जो आपने लिया है, इससे कमी होगा, ना, तो इसमेंगे, जो आपने लिया है, इ तो इसको solve कर दीजए, और आपका mode, यहाँ पर identify हो जागा, कि आपका mode क्या होगा, तो यह आपके जो प्रश्नों होता है, वो बहलांग संबर दी प्रश्नों होता है, एक और सूत्र होता है, जो अकसर पूछता है, सूत्र कौन सा होता है, जड़ा सध्यान दे, जब आपके प्रश्नों में, mean, median, mode, तीनो, एक साथ पूछ ले, तब आप क्या करें, तो mean, median, mode, अगर तीनो, एक साथ पूछता है, तो उसका सूतर यह होता है, simply, mode is equal to 3 median, minus 2 mean, पहले हमने सबसे last में क्या पढ़ा, फिर उसके बाद क्या पढ़ा, उसके पढ़ा, उसके पढ़ा, उसके मार्दी का, और यह किया है, अपका इसया, का मार्द्यमान, और यह किया है, आपका बहूला, जब आपका data, ऐसे CI, F दिया हो, तो आप उसमें D के method से निकाल सकते है, यह mean, आप उसमें C F से निकाल सकते है, median, अप सी आप से ही, आप क्या करें, आप calculation करें जो data आये तो आपका mean आजाए, median आजाए, तो mode निकाले की जरूरत इने पड़ेगी, directly हम formula रखेंगे, mode यह है, और आपका, क्या करेंगे, 3 multiply by median, minus 2 multiply by mean, आप देखें, कभी-कभी डारेक्ट जो प्रश्प पुछता है, जो छोटे में पुछेगा, तो मारेज़ आपको median देदिया, mode देदिया, mode देदिया, 4, median देदिया, 5, तो आप कैसे निकालेंगे, मारेज़ यह 10 देदिया, और यह 5 देदिया, तो कैसे निकालेंगे, तो आपको 10 is equal to 3 into 5 minus 2 है, अगर इस formula में कुछ भी देता है, तो आप इस formula में put करेंगे, तो आपका mean निकल जाएगा आराम से, आपको पुरा data देखना ही नहीं पड़ेगा, तो यहाँ पे यह आपका formula होता है, बहुलांग को solve करने का, समझ में आ है? आप देखे एक टम और आप इसमें ही पढ़ लिजे, प्रसार भी पूछता है कभी-कभी, प्रसार कैसे निकालेंगे? बहुत ही छोड़ा सा formula, इसलिए इसलिए मैं उसके लिए अलग से वीडियो आपको नहीं देखने कि ज़रुत पड़ेगे, जब हम प्रसार निकालते हैं, इसको बोलते है रेंज, प्रसार, कोछ चीज कितनी फैली है, कोछ चीज कितनी फैली है आप कैसे बताएंगे, इसको डाटा है आपका 10, 18, 15, 4, 15, sorry, 20, etc, etc, ऐससे आपका डाटा है, तो कहेंगे इसका प्रसार, अदो इसको फैलाओ कहां से कहां तक है, तो कुछ तो होगा, इसका प्रसार, तो इसका प्रसार का फॉर्मूला होता है, वो होता है, प्रसार is equal to, उच्चितम सीमा, minus nimnatum sema plus 1 यह इसका formula होता है याद रखेगा उचितम minus nimnatum आपको याद रहना अच्छ है plus 1 उचितम मतलब क्या? आपको जिस कितनी फैली है तो यहाँ से बोले कि यहाँ से फैली है यहाँ तक तो इसको यहाँ हटा देंगे और अगर टोटल में से यहाँ से यह देखे तो आपको आजाके नहीं उचितम सिमा मारस nimnatum sema तो जब हटाएंगे तो आपका यह प्रसार कितना फैलाव है उस डाटा का आपको पता चंद है आप यसे इस एक्जाम्पल में हमें निकालना है तो कैसे निकालेंगे उच्छे तमसिमा क्या है आइडेंटिफाइ करें 20 निमन तमसिमा क्या है 4 प्लस 1 अब क्या हो गया 20-4 तो यहाँ पर आपका 16 प्लस 1 तो पर दू 17 तो इसका आंसर जो आएगा 70 आएगा और इस प्रकार से हम प्रसार निकालते हैं यह बहुत इंपर्टेंट आपका यह भी प्रशन आता है तो पूछ सकता है कहीं भी आपके नेट के फॉस्स पेपर में या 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 यूपेट में तो आप इसको प्रिपार कर लेजिए और किस प्रिकार से आपको इसको सौल करना यह भी देख लिए इसके अनावा अग्री स्रीज में हम अन्या ऐसे सांकिकी विद्यो का दिन करेंगे जैसे चतल थांश हो गया आपका कॉर्टाइल हो गया बहुत सारी आप इसके भी फॉर्मूलों को हम यह पर देखेंगे कैसे हम सौल करते हैं सांकिकी में इन मानों को अगर इससे सम्मधिद आपके प्रशन आते तो कैसे सौल करें आप अपनी तयारी में लगे रही है ठीक है जिसको इसको पढ़ने की ज़रुरत नहीं ना पड़े जादा सेटर चीज़े हमारी कवर रहती है तो हमें क्या होता है हमें हजीटेशन या जो हमारी हिचकर होती है वो कम रहती है और हम जितना एग्जान से पहले रिलाक्स रहते उतने इच्छे से खेंपर को सौल करते हैं अगर आपको देख के प्रशही लगें कि अरे मैं तो देखा ही नहीं है क्या था तो जादा गलत होने की संभाना थी अगर आप थोड़ा बहुत देखा होता है तो आप आप्शन देख के विए उसका अंसर निकाल सकते हैं